नमस्कार दोस्तो जी की चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है दोस्तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं दुनिया के अजीब वो गरिब चीजें जिनका राज आज तक भी नहीं खुला दोस्तो आज महान वेग्यानिक स्टीफन होकिंग दुनिया को अलविदा कह गए उन्ह खास बात यह है कि प्रह्मान तक की खोज करने वाले वेग्यानिक प्रत्वी पर इन सब चीजों का रहस सही से सुलजा नहीं पाए आई आए आपको बताते हैं वो कौन से रहसे हैं केनिया के रुडोर्फ लेक के पास बना एक आईलेंड इन वाइटेंड कहलाता है जिसका मतलब है नो रिटन इस आईलेंड पर कोई नहीं रहता है इसके साथ यह कहानी जड़ी हुई है कि कई साले पहले यहाँ पर लोग रहते थे लेकिन एक रोच अचाना गाइब हो गए और उनका पता लगाने पर भी वह लोग नहीं मिले आज भी जो यहाँ जाता है वह कभी लोटके नहीं आता है 256 साल तक जीने वाला माना ली कुई यूआन 1677 से 1933 तक जो कि 256 साल तक जीए वह चीनी दवाईयों के विद्वान थे जिसके लिए उन्हें 100 साल के उम्र में सरक पत्थरों की बॉल लगभा 1930 की दशक में इन पत्थरों को खोजा गया था जिनका वजन 16 टन का है यह हाथ से बनाई गई है और जिस पत्थर से यह आकरती बनाई गई है वह इतनी आसानी से नहीं मिलता है सबसे छोटे पत्थर की आकरती किसी टेबल टेनिस की बॉल की जैस लोगों ने इसे माना निर्मित से जादा मानते हुए इसे सिध्ध भी किया है लेकिन यह कैसे बने इस पर रहस बरकरार है कौन था वो यह बहुत ही रहस में गुत्ती है 200 मीटर के गहराई वाली लेक स्कॉटलेंड में है 1934 में अप्रेल के महिने में लंदन के एक डॉक्ट इस मॉन्स्टर जैसे दिखने वाले प्राणे को अपने कैमरे में कैद कर लिया इसकी आकरती कुछ इस तरह के प्राणियों जैसी है जो आज से लगबस लाखों साल पहले लुप्त हो चुके हैं तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारा यह वीडियो पसं और आपको प्राणे कि देखक दीप्त हो मारे में का यह वीडियों पहले दोुके हैं